नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में मिशन 2024 का शंखनाद। लोकसभा चुनाव 2024 और Jharkhand विधानसभा चुनाव में अभी एक साल बाकी है, लेकिन प्रदेश में सभी राजनीतिक दल एक्शन में आ गए हैं। चाहे वह सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस की बात हो या बीजेपी की या आजसू पार्टी की, सभी राजनीतिक दल अलग अलग कार्यक्रमों के साथ सड़क पर हैं। सब में अपने आप को जनता का सबसे ज़्यादा हितैषी बताने की होड़ लगी है। कहीं सामाजिक न्याय यात्रा निकाली जा रही है तो कोई भ्रष्टाचार विरोधी मुहिम में लगा है, किसी ने उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू करने का बीड़ा उठाया है तो कोई बेरोजगारी की बात कर रहा है। बता दें कि ग्यारह अप्रैल को राज्य भर से कार्यकर्ताओं को बुलाकर शीर्ष नेताओं की अगुवाई में Jharkhand विधानसभा सचिवालय का घेराव करना दरअसल बीजेपी की ओर से शक्ति प्रदर्शन ही कहा जाएगा। बता दें कि 11 अप्रैल को बीजेपी के सचिवालय घेराव कार्यक्रम में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, पूर्व सीएम सह राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, केंद्रीय मंत्री अन्नपूर्णा देवी, प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी, संगठन महामंत्री कर्मवीर सिंह, सभी सांसद और विधायक जुटे थे। यह एक तरफ से बीजेपी का शक्ति प्रदर्शन ही था। बीजेपी सांसद दीपक प्रकाश को नोटिस। Ranchi की धुरवा थाना पुलिस ने राज्यसभा सांसद व बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश को चौदह ए के तहत नोटिस भेजा है। उन्हें 22 अप्रैल को थाने में पूछताछ के लिए हाजिर होने को कहा। दीपक प्रकाश से 11 अप्रैल को सचिवालय घेराव के दौरान धुरवा गोलचक्कर में हुई हिंसा मामले में पूछताछ की जाएगी। इस मामले में पहले ही इकतालीस लोगों को आरोपी बनाया गया है, जिनमें बाबूलाल मरांडी, रघुवर दास, अर्जुन मुंडा, संजय सेठ, समीर उरांव, सुनील कुमार सिंह, निशिकांत दुबे, अमित मंडल और बिरेंची नारायण शामिल हैं। गौरतलब है कि धुरवा गोलचक्कर हिंसा मामले में पुलिस ने बीजेपी के सांसद, विधायक और कार्यकर्ताओं सहित हजार से भी ज़्यादा अज्ञात लोगों के खिलाफ दंगा भड़काने, उपद्रव करने, सरकारी निर्देशों का उल्लंघन करने, सरकारी कार्य में बाधा डालने, भीड़ को उकसाने और सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने की धाराओं में केस दर्ज किया है। कार्यपालक दंडाधिकारी उपेंद्र कुमार के बयान पर मामला दर्ज किया गया था। सत्रह अप्रैल को सीएम Hemant की आवास घेराव, अठारह को मशाल जुलूस। नियोजन नीति और बेरोजगारी को लेकर Jharkhand के युवाओं का आंदोलन तेज होता जा रहा है। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने अब नियोजन नीति के खिलाफ पिछले तीन महीने से जारी आंदोलन को एक पायदान और ऊपर ले जाने का फैसला किया है। इसी सिलसिले में सत्रह अप्रैल को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का आवास घेराव की रणनीति तय की गई। वहीं त्रिदिवसीय इस आंदोलन में 18 अप्रैल को मशाल जुलूस और 19 अप्रैल को Jharkhand बंद का आह्वान किया गया। दावा है कि सीएम Hemant के आवास घेराव कार्यक्रम में सभी 24 जिलों के छात्र शामिल होंगे। बता दें, Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के अध्यक्ष देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि Hemant सरकार द्वारा लाई गई नई नियोजन नीति के खिलाफ इस आंदोलन में उन्हें आदिवासी छात्र संघ, आइसा, आदिवासी सेंगेल अभियान, आदिवासी जन परिषद और आदिवासी मूलवासी जनाधिकार मंच का भी समर्थन हासिल है।
बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की जयंती पर सीएम और राज्यपाल ने श्रद्धा सुमन अर्पित किया। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जयंती देश भर में मनाई जा रही है। देश के संविधान निर्माता बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती पर राजधानी Ranchi समेत पूरे Jharkhand में श्रद्धा सुमन अर्पित कर उनको याद किया जा रहा है। Ranchi के डोरंडा स्थित बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की आदमकद प्रतिमा पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, मंत्री आलमगीर आलम, मंत्री बादल पत्रलेख सहित कई लोगों ने श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्हें नमन किया। बता दें, Jharkhand उच्च न्यायालय के पास स्थित बाबा साहब की आदमकद प्रतिमा पर श्रद्धांजलि अर्पित करने पहुँचे राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि अगर दुनिया में कोई सबसे बड़ा गुनाह है तो वह छुआछूत है। सामाजिक न्याय के पुजारी बाबा साहब भीमराव अंबेडकर समानता में विश्वास रखते थे। सचिवालय घेराव मामले में 18 को नोटिस। Ranchi में बीजेपी के सचिवालय घेराव के मामले में प्रशासन ने कार्रवाई की है। इस मामले में राज्यसभा सांसद सह बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, विधायक सीपी सिंह सहित 18 लोगों को नोटिस जारी किया गया। बता दें, राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, विधायक सीपी सिंह, नवीन जायसवाल, पार्षद अशोक बड़ाइक सहित 18 भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं को धुरवा थाना की तरफ से नोटिस जारी किया गया। इन सभी को Ranchi में सचिवालय घेराव मामले में पूछताछ के लिए धुरवा थाना बुलाया गया है। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सभी 18 लोगों को दो दिन के भीतर नोटिस पहुंचाया जाएगा। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश को नोटिस मिल चुका है। उन्हें 22 अप्रैल को धुरवा थाना बुलाया गया है। Jharkhand में दो दिनों में चढ़ेगा पारा। Jharkhand में तापमान बढ़ने के साथ जनजीवन अस्त व्यस्त होता जा रहा है। इसी बीच मौसम विभाग से राहत भरी खबर आ रही है। विभाग का पूर्वानुमान है कि 17 से 19 अप्रैल के बीच Jharkhand के कई इलाकों में बादल छाए रहेंगे और गर्जन के साथ बारिश हो सकती है। बता दें, Ranchi का अधिकतम तापमान बुधवार की अपेक्षा गुरुवार को दो डिग्री सेल्सियस अधिक रहा। गुरुवार को Ranchi का अधिकतम तापमान अड़तीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि बुधवार को अधिकतम तापमान छत्तीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस था। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों तक अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी की संभावना व्यक्त की है, जबकि इन दिनों आकाश में हल्के बादल भी छाए रह सकते हैं। पूछताछ के बाद ईडी ने सात लोगों को किया गिरफ्तार। ईडी ने पूछताछ के बाद जमीन घोटाला मामले में सात लोगों को गिरफ्तार किया है। सभी अभियुक्तों को कोर्ट में पेश किया जाएगा। गिरफ्तार अभियुक्तों में एक सर्किल इंस्पेक्टर भी शामिल है। जमीन घोटाला केस में सात लोगों में सीआई भानु प्रताप प्रसाद, फर्जी कागजात तैयार करने वाले अफसर अली, सदाम इम्तियाज अहमद, तलहा खान, प्रदीप बागची और फयाज खान शामिल हैं। मालूम हो कि ईडी ने गुरुवार को सरकारी जमीन की हेराफेरी के मामले में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के आरोप में Ranchi के पूर्व डीसी छवि रंजन, बड़गाई के सीओ मनोज कुमार, सीआई भानु प्रताप, अमित सुजीत कुमार सहित जमीन कारोबार से जुड़े फयाज खान, इम्तियाज अहमद, अफसर अंसारी, लखन सिंह, तबरेज अख्तर सहित 18 लोगों के ठिकाने पर छापे मारा था।
लातेहार से भारी संख्या में हथियार व कारतूस बरामद। लातेहार जिले में केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स को एक बार फिर सर्च ऑपरेशन में बड़ी सफलता हाथ लगी है। जवानों ने भारी संख्या में हथियार और कारतूस बरामद किए हैं। सीआरपीएफ 214वीं बटालियन के कमांडेंट केडी जोशी के निर्देश पर जी कंपनी क्यूएटी व लातेहार जिला पुलिस के संयुक्त तत्वाधान में जिले के गारू थाना के सालवे ग्राम के घने जंगलों में सर्च ऑपरेशन चलाया गया। सर्च ऑपरेशन का नेतृत्व उप कमांडेंट संदीप कुमार शर्मा, सहायक कमांडेंट सुरेंद्र कुमार ने लिया है। इस दौरान जवानों ने बुढ़ा पहाड़ की तलहटी में नक्सलियों के द्वारा छुपा कर रखे हथियार व कारतूस बरामद किए हैं। पांच नक्सलियों के मारे जाने के विरोध में दो दिवसीय नक्सल बंद शुरू। चतरा के लवालंग में मुठभेड़ के दौरान पांच नक्सलियों के मारे जाने के विरोध में भाकपा माओवादी संगठन ने 14 और 15 अप्रैल को पश्चिमी Jharkhand और दक्षिणी बिहार बंद की घोषणा की है। पश्चिमी Jharkhand में चतरा, लोहरदगा, लातेहार और गुमला जिला आता है। ऐसे में इस बंदी का प्रभाव इन जिलों में देखा जा सकता है। बता दें, नक्सल बंद को देखते हुए पुलिस मुख्यालय की ओर से इन जिलों को अलर्ट किया गया है। हालांकि इस बंद से प्रेस, दूध और एम्बुलेंस को मुक्त रखा गया है। वहीं दक्षिणी बिहार के जिले में गया, औरंगाबाद, नवादा, जमुई, बांका, मुंगेर मुख्य रूप से माओवादी संगठन का प्रभाव है। इस संबंध में नक्सली संगठन द्वारा गया के रोशनगढ़ थाना क्षेत्र में बिहार Jharkhand रीजनल कमेटी की ओर से पर्चा चिपकाया गया था। वन क्षेत्र की भूमि पर वनोपज का डेटाबेस होगा तैयार। Jharkhand के कई इलाकों में ग्रामीण क्षेत्र के लोग वन उत्पादों पर निर्भर हैं। वहीं सरकार वन उत्पादों पर निर्भर ग्रामीणों का जीवन बेहतर बनाने के लिए कार्य योजना तैयार कर रही है। इसको लेकर Ranchi में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने ग्रामीणों के साथ बैठक कर जरूरी दिशा निर्देश दिए। बता दें, सिद्धू कान्हू कृषि एवं वन उपज राज्य सहकारी संघ लिमिटेड Ranchi के निर्देशक पार्षद की द्वितीय बैठक मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई। इसमें Jharkhand सरकार के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख भी शामिल हुए। बैठक के दौरान मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य के सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में वन उपज पर आधारित उत्पादों में वैल्यू एडिशन कर जीविका का महत्वपूर्ण स्रोत बनाया जा सकता है। इसलिए ग्रामीणों को उनके द्वारा उत्पादित और संग्रहित उत्पादों का उचित मूल्य उपलब्ध कराने पर अधिकारियों को विशेष ध्यान देना चाहिए। Jharkhand के मेडिकल कॉलेजों के शिक्षकों की जिम्मेदारी और जवाबदेही तय करने की कवायद। सरकारी मेडिकल कॉलेजों में शिक्षकों की जिम्मेदारी और जवाबदेही तय की जा रही है। सरकार ने इसके लिए विधिवत आदेश जारी किया है। स्वास्थ्य विभाग ने सभी राजकीय चिकित्सा महाविद्यालय को एक फॉर्मेट भेजा है और कहा है कि शैक्षणिक और चिकित्सीय कार्यों का कैलेंडर तय किया जाए। बता दें, Jharkhand की स्वास्थ्य व्यवस्था हमेशा सवालों के घेरे में रही है। समय पर इलाज नहीं करने, दवाई की कमी और टाल मटोल वाले रवैये के कारण गरीब मरीजों को भारी खामियाना उठाना पड़ रहा है। इन बातों को देखते हुए राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने सरकारी मेडिकल कॉलेजों के शिक्षकों की जिम्मेदारी और जवाबदेही तय करने की योजना तैयार की है। अब मेडिकल कॉलेज के शिक्षकों को हर माह न सिर्फ यह बताना होगा कि उन्होंने कितनी कक्षाएं ली, बल्कि यह भी बताना होगा कि कितने मरीजों का इलाज किया गया।
खुले आसमान के नीचे सड़ रही 206 नई एम्बुलेंस। सरकार और स्वास्थ्य विभाग के उच्चस्थ अधिकारियों की नाक के नीचे नामकुम स्थित स्वास्थ्य मुख्यालय में पिछले पाँच महीने से 206 की संख्या में नए एम्बुलेंस पड़े हुए हैं। खुले आकाश के नीचे पड़े पड़े ये एम्बुलेंस बर्बाद हो रहे हैं, लेकिन हैरत की बात यह है कि कोई भी अधिकारी इस पर बात नहीं करना चाहता। राज्य के दुर्गम और दूर दराज के इलाकों में मरीजों को अस्पताल पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस की भारी कमी है। ऐसे में वही नए एम्बुलेंस जंग खा रहे हैं। बता दें, राज्य में एम्बुलेंस की यह स्थिति तब है जब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आम जनता के लिए एयर एम्बुलेंस शुरू कराने की बात करते हैं। सांसद संस्कृति महोत्सव 5 मई से Ranchi के विभिन्न ऑडिटोरियम में 5 से 7 मई तक सांसद संस्कृति महोत्सव का आयोजन होगा। इसमें विभिन्न शैली में बत्तीस जनजातियों की कला विरासत की झलक देखने को मिलेगी। यह जानकारी लालपुर स्थित होटल सिटी पैलेस में सांसद संजय सेठ ने शुक्रवार को दी है। उन्होंने बताया है कि अभी तक इस कला प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए 1100 से अधिक अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन करा लिया है। सांसद ने कहा है कि युवाओं के उत्साह को देखते हुए रजिस्ट्रेशन की तिथि 20 अप्रैल से बढ़ाकर 25 अप्रैल तक कर दिया गया है। तेरह मई से खेलगांव में होगा ऑल इंडिया ओपन आमंत्रण कराटे चैंपियनशिप। Ranchi का खेलगांव 700 कराटे खिलाड़ियों के साथ गुलजार होगा। आगामी 13 और 14 मई को Ranchi के हरिवंश टाना भगत स्टेडियम में सिक्को कई कराटे do international Jharkhand की मेजबानी में ऑल इंडिया ओपन आमंत्रण कराटे चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें देश भर से लगभग 700 कराटे खिलाड़ी और 50 पदाधिकारी के शामिल होने की संभावना है। इस प्रतियोगिता में एशियन कराटे फेडरेशन के जज की भूमिका भी महत्वपूर्ण रहेगी। प्रतियोगिता का उद्घाटन 13 मई को दोपहर दो बजे किया जाएगा। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि कराटे इंडियन ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष सिहान विजय तिवारी होंगे और विशिष्ट अतिथि के रूप में कराटे इंडियन ऑर्गेनाइजेशन के महासचिव सिहान संजीव जागरा व कोषाध्यक्ष क्योसी मुतुम बंकिया सिंह शामिल रहेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.